हलो दोस्तों आप देख रहे हैं सर्विस सेंटर सर्विस सेंटर में आपका स्वागत है मैं हुग मर्जित आज हम आप लोग को पैना सोनिक इनवर्टर एयर कंडिशनेर का ट्रबल सूट चार्ट बताने वाले हैं ट्रबल सूट गाइडलाइन जो इसका रता बताने वाले हैं इसमें कौन-कौन सा area code आता है और इसमें कौन-कौन सा sensor खराब होता है कैसे sensor को check करेंगे identify करेंगे फाल्ट को पुरा details में indoor PCB का outdoor PCB का पुरा practical के साथ इसमें दिखाया गया है आप देख सकते हैं किस तर से check करेंगे हर एक चीज जो है inverter AC का पैना सोनी के बारे में बताया गया है कर सकते हैं कर सकते हैं के लिए बीडियो है अप बीडियो पूरा देखें और रिबीडियो को जो है नय टेकनी से लोग के पास करें जो inhib나 स्काम को तो आप यह देख सकते हैं किस तरह से हैं करें हमारे इस चैनल को और इस बेल खंटी को भी साथ में दबादे क्लिक कर दें जिसी हम कोई सब दूसरा वीडियो बनाए आपको सबसे पहले बीने और इसका लाग उठा सके चाहिए यह देख सकते हैं इसमें लिखा हुआ है अगर आप इस सब के बारे में पूरा चार्ट डिटेल्स में पढ़ना चाहते हैं समझना चाहते हैं देखना चाहते हैं इनोटर एसी का पैरा सोनी के बारे में तो यह वीडियो आपके लिए है अगर आपको इस सब के बारे मालूम है तो यह वीडियो को सिखना चाहते हैं इन तो चेक एरियर कोड इनवर्टर मॉडल का जो भी एसी का इसमें दे सकते हैं इनवर्टर एसी का मॉडल एक्वापेट विट सेल्फ है डाइजनेशन फ्यूचर सिस्ट में क्या-क्या फ्यूचर वगरा है क्या-क्या लिखा हुआ है यह चार्ट थोड़ा बड़ा है यह हम अगर पढ़के बताने लगेंगे तो काफी बड़ा हो जाएगा आप इसमें एरियर क्या-क्या है इसको इस तरह से इस्टॉप करके समझ सकते हैं कौन सा फंक्सन कहां लिखा है उसका मतलब क्या है यहां पर देख सकते हैं कुछ रिमोट के बारे में आप चेक लिस्ट और मिडिया हुआ है इसका जो टाइमर जो है चेक करने के लिए है सेट च और क्लाक गॉरा रिसेट करने के लिए वह इस में सब कुछ दिया है और इसको करके हां से तो इसमें जो है आपका कुछ एरियर वगारा आएगा तो डिस्पले में सो करेगा तिस तरह से आप इसमें देख सकते हैं पढ़ सकते हैं वीडियो कुछ टाप करके हाउ टू dus टेकर कोड इसमें देख सकते हैं पूरा इलियो कोड टेबल यहां से आप देख सकते हैं नीचे जो है हम दिखाने वाला हूं तो हुआ फिर रहा है है यह जो holder का है नहीं देख लहाए है अपड़ी क्वार्टि में देखे तो यह आप पूरा डिटेर्स में हम आगे दिखाने वाला हूँ आपको अच्छी तरह समझ में आ जाएगा एक है जूम करके मैं दिखाए आप लोग को और उसके बाद आप देशकते हैं यहां पर लिखा हुआ है नीचे कि ऐ है तो चेक एरियर कोड और अफ समय आउट डौर का जो है पहले आप मैं देखा एंड़ और यहां पर यहां पर देख सकते हैं डावर की डाइग्राम दिया हुआ है आउडोर का यहां पर और पूरे इस पर आप देंगे आप लोग को कमेंट करेंगे आप लोग देना चाहेंगे जानना चाहेंगे इसका यहां पर देख सकते हैं इसका जो कुछ एरियर कोड अगरा लिखा हुआ है साथ किलियर नहीं है तो आप यहां से थोड़ा पढ़के आप दखिए पढ़ते चलिए इसमें क्या क्या लिखा है अगर हम इसमें पढ़के चलेंगे बताने लगे तो बहुत ही बड़ा वीडियो बन जाएगा यहां पर भी यहां पर भी लिखा है हाव तो चेक एरियर को लॉजिक आफ एरियर कोड शोविंग यानिके किस तरह से जो है इसमें जो एरियर कोड किस तरह से सो करेगा प्लीज डोंट प्रेस अधा एसी आप बटन इन रिमोर्ट दूरिंग चेकिंग दा एरियर कोड बिकाउज बिल्द रिसेट दा आउट्डोर इरियर कणफर्म टाइम यानिके पूर्ड रहा है जो एसी हमारा जो एरियर कोड के लिए जो हम आप्लाई कर दिये हैं सब्सक्राइब कर दिए जोके कर दिये हैं कि वेस्थ कर दिया है तो कंडिशन में में přाएसी को अफ नहीं करना हैफ अप्टर एसी दिज प्रिजर कोड चेक बटन 10 सेकेंड तो एरियर कोड इमिडेटली यानि कि यस का आप जो नाम से बटन उसमें था उसको आप प्रेस जो है दस सेकेंड करके रखेंगे तो उसमें इमिडेटली तुरंथ दस सेकेंड में एरियर कोड दिखा देगा पर यस फेस आईडी यूसो एरियर कोड एक इन और नी रनिंग में लिखा हुआ इसका फूल फिरम उपर में फूरा डिटल में लिखा हुआ था वाइज का मतलब क्या हुआ हूं इस शिक सेकेंड जो दबाकर रखना है तो यहां नार्मली रनिंग करनिशन में जो है इसका हो जाएगा और इसका area code so so कर देगा उसके बाद आप दे सकते हैं area code confirm time don't press remote AC button यानि किसमें दे सकते हैं f9 अगर आ रहा है area code में area code जो है yea f9 आ रहा है तो इसका मतलब जो है Odu मतलब outdoor unit dc fan motor मोटर एरियर आ रहा है तो इसमें जो है चार मिनिट के बाद एरियर आएगा जो है आउट्डोर का जो है एसी का एरियर कोड आ रहा है चार मिनिट के लिए आएगा यह चेल में आ रहा है तो यह इंडोर तक कम्लिकेशन एरियर है कि मिन्ट के लिए यह उसके बाद इया पर आ झासे सकते हैं और और आइञा है ah तो आ रहा है तो कंप्रेसर आउट आफ सेटप फाल्ट है यह अधर सर्विस के लिए इसमें एंडर तीन मिट के लिए भी आने वाला है पर सकते हैं तुसमें हम रिमोट से आई इप्रों मेलिफेक्शन जो आ रहा है इसमें तो आप नीचे देशकते हैं पार्ट टू वेरिफाइए यानि किसका जो है पुरा डाटा मीसिंग हो गया है इस तरह से एरियर कोड आ रहा है तो रंग डाटा हो गया चीप फाल्ट हो गया इसमें अगर ईए आर पीम आ रहा करके आ रहा है इसका जो आइसी वरा रहा रहा था उसका प्रोल्म हो जाएगा था है इसके लिए आप यहां पर देख सकते हैं चेकिंग मैथर लिखा हुआ है कि चेकिंग मैथर नीटो टूल से इप्रोम अपडेट टूल एंड इप्रोम अप्डेट साप्टे और इसका जो है इसमिया पड़ सकते हैं पर क्या है रिप्रेश कंट्रोल के लिए तो थोड़ा हम इसको अगे करते हैं विल्यों को स्टाप करके समझ सकते हैं उसके बाद ही यहां पर आ रहा है ट्रोम गाइडलेंस से हाँ फरे दीखाने वाल सकते हैं इपरेट के रहे हम दिखाने वाले हैं आरिवाँ वहन इवन्ट इवन इंडूर फैन मोटर मेंrift फंक्शन यानि कि ईवन आ रहा है तो indoor का fan motor का problem हो सकता है तो इसमें क्या mom है यहां से पढ़ सकते हैं देख सकते हैं नोर का fan motor के लिए e1 आएगा तो इसमें आप पूरा details में chaart लिखा हुआ है समझा करकर लिखा है तो the video कि stop करके पढ़ लें आपको रहेगा यहां सब देख सकते हैं क्या क्या लिखा हुआ है यह जो आता डेसी मोटर आता है इसमें डेसी मोटर में इसमें तो क्या क्या प्रोलम है यहां पडिट्रस में पर सकते हैं कि यह देख से इसको अगर आपको नहीं दिख रहा है तिसको आप एच्टी क्वाल्टी में कर लें आपको एच्टी क्वाल्टी में यह दिखेगा आच्छी तरह से समझ में आ जाएगा अगरे उसके बाद यहां पर ट्रवल सूट जो है रहा है एरियर कोड का जो है इंडूर फेंड मोटर का प्रोल्म है जिसमें चेकिंग मैथड लिखा गवा है किस तरह से चेक करेंगे और उपर में जो है चेकिंग मैथड उसका भी उपर में पिता यूँवन आ रहा है मोटर के लिए है चेकिंग मैथड गुरा थोड़ा डिफ्रेंस टाइब में लिखा है तब इसको भी यहां से पढ़ सकते हैं देख सकते हैं कि वीडियो को स्टॉप करके यहां से पढ़ ले हम इसको थोड़ा आगी लेते हैं कि आपको जोंसा पार्ट से यह क्या प्रोलम आ रहा है इसके लिए आप यहां से पढ़ सकते हैं देख सकते हैं वीडियो को स्टॉप करके अगर हम पढ़के बताने लगेंगे तो यह वीडियो जो है बहुत बढ़ा हो जाएगा तो प्लिस आप लोग जो है इसको पढ़ सक है आप यहां पर देख सकते हैं कि यह पूरा वीडियो हम बहुत से ट्रवर सूट का है पैना सुन के पूरा चार्ट ही हम यह वीडियो में आप लोग को दिखाने वाले हैं तो यह थोड़ा बढ़ा हो सकता है तो प्लीज आप लोग इसमें इस टॉप करके अच्छी तरह से इसको अच्छी क्वाल्टी में पढ़ लें आपको अच्छा तरह से दिखेगा अ कि उसके बाद यहां पर देख सकते हैं एरियर कोड़ का जो इंडोर फेन मोटर का है यहां पर चेकिंग मैंसर्ट फाइव है इसमें किया कि मैंसर्ट में अलग अलग मैंसर्ट से दिया अब यह वीडियो को यहां से पिर से बता दें आप लोगो एच्टी क्वाल्टी में देखें अच्छा के लिए अगर आपको समझमें नहीं आता है तो बाकी और भी आपको चाहिए के लिए चाहिए तो हम यह बताई है मिके पार्स में करके बेकर इसको वीडियो हम फिर से बना देंगी आप लोगोची समझा करके उसमें थोड़ा टाइम लगेगा एक पार्ट में बनाएंगे तो यह जो हमारे साथ में पूरा वीडियो है जो सभी के लिए है सब लोग देख सकते हैं एक साथ में ही हां पर देख सकते हैं ट्रबर सुट गाइलान एरिया टू का है इडिक से लाएर रहा है जिसमें क्या क्या प्रॉलॉम है टू मिया अगा एक जो है इंपूट जी रो सिंव एoires इंडिक्समं मेंप्सक्न ऑली फॉर एसी मोटर यहां है इज्लेक्ट्रोनीक एक मोटर रहता है पर इसन पसफ आदिख ढ़े क्रोलं में है फिमें तो धिुमो कि उसके बाद देख सकते हैं ट्रवल सूटिंग गाइड एरियर कोड जो है यह 23 यह 40 फोटी एच फिप्टीट एफ सीक्स है यह 28 यह 27 ऐसा करके एरियर कोड आ संसर ने प्रोम रहेगा इंडूर का देख सकते हैं यह 23 इनडूर एवाफरेटर टंप्रेचर वाल्ट है इस में इसमें यह 15 आ है तो compression discharge temperature sensor फाल्ट आएगा white connector जो है वो कर रहेगा उसके लुवी ए टून्टी हेट आ रहा है तो outdoor का connesor temperature sensor फाल्ट रहेगा black connector उसके लगा हुआ है उसके लुवाइट लिए टून्टी सेवन outdoor का ambient temperature sensor आता है वोख लिए के लिए है यह आप देख सकते हैं इसको चेकिंग के लिए चेकिंग मैथेड ली दिया हुआ है सेंसर को किस तर से चेकक करेंगे या इसको दाज को का जयी रहता है अगर अगर सब्सक्तिंटब्सक्रक्रट एघसीद तो मिलागत सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करेंगे उसके बाद नीचे आप पढ़ सकते हैं इसका पार्ट टू वेरिफाई सेंसर कनेक्शन अबनॉर्मल सेंसर जो भी यहां पढ़ सकते हैं खूद देख सकते हैं हो तो मत्ति यह यह टरवर्वर सुट गाई डिसमें आ गया है यह एरियर कोड जो आ गया है यहां एकट गारा रहा है इसमें किया क्या प्रवेव हो सकता हैं आप यह कि अगये वीडियो को अप स्टॉप करके समझ लें या चीजर केसी में कोई यह चीजर का एरियर कोड आ रहा आ है तो क्या-क्या प्रोलोम हो सकता हैं है आप देख सकते हैं कि यह वीडियो को फिर बता रहे हैं आप स्टॉप करें स्टॉप करने के बाद इसको देखें अच्छी डी क्वालिटी में आपको दिखेंगा अच्छी तरह समझ सकते हैं तो हमारे चैनल सब्सक्राइब जरूर करें सब्सक्राइब करने के बाद जो बेल आता है उसको अन करें जिसे दुसरा कोई साथ वीडियो बनाए था हम आपके पास भेज सकें सब्सक्राइब करने के बाद जो बेल आता है उसको आन नहीं करेंगे तो आपके पास हमारा नोट सकते हैं कि यह वीडियो को आप स्टॉप कर लें इस डी क्वाल्टी में परहट देखें इस टी क्वाल्टी में करके आप यहां से पढ़ सकते हैं देख सकते हैं कि उसके बाद ट्रवल सुट गाई जो है एरियर कोड एफ और नाइन टी तिरी आराय कंप्रेसर स्टार्टी अम नॉर्मल रहने कंप्रेसर का जो प्रोल्म आता है इसमें अब देख सकते हैं चेकिंग मैं था लिखा हुआ है इसमें किस तरह से चेक करेंगे करें आप यह वीडियो को आप इस टॉप करके अच्छी तरह से समझ सकते हैं देख सकते हैं अधियर कोड यह तू आ रहा है कंप्रेसर आउट आफ सेट अफ फाल टैने इस अफ जो नहीं चल रहा है आउट अफ सेट अफ हो गया है तो इसमें क्या क्या प्रोल्लम हो सकता है पुरा डिट्रियस में नीचेल दिखा हुआ है इसको आप एचली क्वाल्टिक में करके देख कि यहां से दे सकते हैं ट्रवर सूट गाई लाइन जो दिया हुआ है एरियर कोड का जिक मैथ हैं अब कंप्रेसर इसमें यह तू आता है कंप्रेसर आउट आफ सेट अफ हाल दिखा रहा है तिसमें सेंसर होगा रहा है टंप्रेचर का वह सब बहुत से है त्याप इसको कि उसके बाद यहां पर क्लीन करनेंसर जो लिखा है उसके नीचे स्टेप फाइब लिखा हुआ है स्टेप सिक्स है इसकी नीचे क्या क्या प्रोड़ूम है इसको अब पढ़ें अच्छी तरह से पढ़किए अब समझ सकते हैं कि कि यहां पर दिखते हैं ट्रवर सूट का गाइडलाइन आ गया है इसमें इसमें में है क्या-क्या प्रोडऱ्म लों सब्सक्ता क्या-क्या है यहां से छेक कर सकते हैं देख सकते हैं लिखा है तो वीडियो को स्टॉप करने के पात्कूद यहां से समझ सकते हैं देख सकते हैं यहां लिखा है ट्रबर शूट गाइड समय देख सकते हैं यहां के चेकिंग मैथल लिखा हुआ है किस तर चेक करेंगे इसको और यहां गएक अज़मिय hen बङरए कंप्रेसर नमेश क्या क्या प्रोल्वा को सकता है यहां सब देख सकते हैं यहां पर देशपने आउड्वका जो राजी के लिख रहा है इस ताइम प्लिंग हो रहा है सब्हार consider रहा है है तो आप लोग इसको थोड़ा अच्छी तरह से समझने ऑग्रिकु स्टाफ करके समझें यहां पर देख सकते हैं एर्येर कोड़ जो है यह 96 आया है चिरे सकते यहां पर लाठीटिल में इसका आया है समझाखे आया या यह ये यह इफ 96 आया है तिसमें क्या क्या विसमें देख सकते हैं इसको पर सकते हैं क्या लिखा हुआ है चीज तरह समझ सकते हैं लाइन आ रहा है इसका जो आउटडोर का डिसी रहता है उसका प्रोल्म रहे गया पीज़िए का यहां से आप देख सकते हैं ट्रबर सुट गाइड लाइन दिखा हुआ है चेकिंग मैथर्ड यहां पर आप यहां यहां से स्टॉप करें स्टॉप करके अच्छी तरह से पढ़ लें समझ लें इसको पढ़के आप लोगों अच्छी तरह से बताने लगें कि यह वीडियो काफी बढ़ा हो जाएगा कि यहां से ट्रबर सुट गाइड लाइन जो है यह नाइन है आउड़ डिसी फेंड मुंटर का प्रोल्म है किसको अम्या से चेक कर लेना है चेकिंग मैथर्ड लिखा हुआ है किस तरह इसको चेक करना है और सो मीटर से कंटिनुटी पर चेक करें लेना है बोल्टेज लगा कि उसके बाद एडियर कोड जो है यह नाइन ही है आउड़ डॉर का फेंड मोटर डिसी फेंड मोटर का है इसमें भी जोई चेकिंग चल रहा है इसमें किस तरह चेक करेंगे अब मैंचे समझ सकते हैं ची तरह से उसके बाद आता है यह ट्रबल सूट गाइड आता है एरियर कोड यह नाइन टी एट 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 एफ नाइन इन इन इसमें आउड़ डॉर कंट्रोल एजी करेंट फ्रोटक्शन जो है उसका एलेडी लाइट जो है ब्लिंक से तेरह टाइम होगा नाइट नाइन पर यहां पर इसको एच्ट इक वालटी में देखें आपको अच्छा किलियर रहेगा उसकी बाद आता है ट्रबसूट गाइड लाइन जो है यहां पर एरियर कोड एफ नाइन टी एट एट एफ नाइन टीन नाइन चेकिंग मैथड यहां पर लिखा हुआ है यहां पर अक्षन है इस एसी इंपूट पावर वोल्टेज टू लो इस्ट अप्लाइजर बोल्टेज का प्रोलोम रहा उसको देख लेना है या इसे आउड़ोर कंडेंसर टू डर्टी एर फ्लोर नाट स्मूथ से यहां से अब बैस रती है जो है फ-98 फ-99 है तो क्या-क्या प्रोलो कि अब देख सकते हैं किस तरह इसमें लिखा हुआ फुरा एरियर कोड चार्ट है उसके बाद ट्रवल सूट गाइलाइन फी तू पी-3 एरियर कोड है तिसमें क्या क्या प्रोलम हो सकता है आप यहां से पढ़ सकते हैं देख सकते हैं तो वीडियो को आप स्टॉप कर रहें स्टॉप करने के बाद यहां से अच्छी तरह से समझ सकते हैं देख सकते हैं है कि अजया है में आउट डोर यूनिट ओभर वोल्टेज हो गया है आउड डोर यूनिट जोए पस बोल्टेज ओवर वूल्टेज दिखा रहा है तिसमें क्या क्या लाइट सोलर टाइम बिंक ह होगा 15 टाइम लिंक होगा तो क्या क्या प्रोल्म होगा आप यहां से पढ़ सकते हैं यह रियर कोड पी-टू-पी-थिरी में क्या-क्या प्रोलम हो सकता है कि यह वीडियो को इस्टाप करके अच्छी तरह से समझ सकते हैं पढ़ सकते हैं कि ट्रबल सूट गाइड लाइन इसमें देखते हैं यह 97 है तो डिस्टाइट टंप्रेचर कंप्रेसर इस टू हाई ओवर दैन वन थर्टी डिग्री यानि कि यह सो तेरे डिग्री पर गरम हो जाएगा ज्यादा गरम होने के बाद जो है एफ नाइंटी से ओन आएगा आउड गैस लिएक सकता है चेक रजिस्टेंस डिश्टाइस टंप्रेचर सेंसर यह ऊकिया और नाटव के है आउडर कंट्रोर डैमेज हो सक्किया है कुलिंग शिस्ट्रम नर्मली उसको चेक कर लेंगे और उसको चेक करने के लिए इसका सेंसर देख सकते हैं बाहार लिखा हुआ हुआ है किस तर सेंसर वाला चेकिंग मैथर लिखा हुआ है आप यहां चेकिंग मैथर फड़ के समझ सकते हैं चेक कर सकते हैं फिप्टी ओम के ओम का रहेगा तो हमको हम आप लोगों को बार बार बोल रहें वीडियो को तो अच्छी टीक्वाल टीम देखें आपको नई समझ में आता है तो कि उसके बाद आता है इसमें यह टेवर सुट गाई ले एफ नाइटीन नाइन इसमें देशाएं फ्री प्रोटक्शन का है आउट्डोर जो है रेड लेडी लाइट जो है ब्लिंक उन्निस टाइम हो रहा है तो क्या क्या प्रोल्म हो सकता है आप पड़ सकते हैं उसके है तो वीडियो को एच्टी क्वाल्टी में देखें आपको अच्छी तरह समझ में आएगा है कि उसके बाद यहां पर आता है एरियर कोड पी सेवन पी सेवन तो कंडेंसर ओवरिट प्रोटक्शन के लिए है मोड़ देंस टिरी डिग्री तंप्रेचर हो जाएगा तो भरी अच्छाहरि गायर कोड़ें लिंटिक हो रहा है ठुटी टाइंब़ आइप इसको भी चेक कर सकते हैं किस तरह से चेक करना है एंदो कि Online करेंगेizar को करेंगे इस्टालेशन जो कर्योंक होः करेंगी आप पड़ सकते हैं फूरा किख्यां हुआ है समझा करके कि इसके पाद एरियर कोड आ रहा है इसमें पी एट आ रहा है पी एट रहा है तो आपरेटर ओवर इट प्रोटक्शन है 63 डिग्री से ज्यादा हीट हो जाएगा इसका जो है आउड़ोर में डिलाइट जो है तो इसमें पार्ट से वेरिफाई क्या है एर फ्लो इस नार्मल और नार्मल उसको चेक कर रहेंगे लेस्ट गैस हो सकता है यह प्रोलम हो सकता है आई डू यह इंडोर कंट्रोल डैमेज हो सकता है इसको आप यहां से अच्छी तरह से बीडियो को स्ट्वाप करके पढ़ सकते हैं इसमें पी एट एरियर आ रहा है तो या टूंटी नाइन टाइम जो है लाइट ब्लिंक हो रहा है तो आप यहां से पढ़ सकते हैं इसके बाद आता है टाबर सूट एरियर कोड आ रहा है पी नाइन आउडोर अब्यान टंपरेचर ओर लोग प्रोटेक्ष्ण इसका लाइट जो है टूंटी टू टाइम प्लिंक हो रहा है त्यां पर सकते हैं डूडूर अब्यान टंपरेचर के लिए आउड़ अडियन टं तो यहां टोंटी 10K का है इसको चेक कर लेंगे रिजिस्टेंस कंटीनुटी से इसमें चेक कर लेना है किलोवाट में किलना आ रहा है कि अब वीडियो को इस्टाप कर कि यहां से पढ़ लें पी-9 अगर एरियर कोड आ रहा है तो कि उसके बाद पी-ए आता है एरियर को रहा है पी इसमें जो है हीटिंग मोड आउड़ एंबियन टंपरेचर ओवर हाई प्रोटेक्शन हो गया है तो आउड़ी यू रेड ब्लिंकिंग जो रहा है टूंटी थिर्यानि आउड़्डोर में जो है रेड लाइट जर जो है टू तो हमारे चनल सब्सक्राइब करके लाइक जरूर करें सब्सक्राइब करने पाल बेल आता है उसको आउन करेई जिसे दूसरा कोई सब्रीरेव बनाइस आपके पास मेश्ट्र करें बैससे आपाई जो है ने टेगनिशन लोगों का हेल्प कर रहें यह वीडियों अधिस वो तक सेयर करें आज आपका दिन सुबह थैंक्यू पर वाचिंग